ये हैं सलवा हुसेन जो अपना दिल इस बैग में रखती हैं 2017 में सलवा हुसेन का हार्ट फेल हो गया था जिसके बाद हेर फिल्ड हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने एक आटिफिशल हार्ट के जरीए उनकी जान बचाई और इसी आटिफिशल हार्ट को सपोर्ट करने के लिए उन्हें एक बैग हमेशा अपने साथ रखना पड़ता है जिसमें बैटरी, इलेक्ट्रिक मोटर और एक पंप प्रेजन्ट होता है पॉंप की मदद से प्लास्टिक चैंबर्स में एर पुश की जाती है जिसके जरीए वो बलड को सर्कुलेट कर पाता है यह आटिफिशल हार्ट 138 बीट्स पर मिनट के स्पीड से धड़कता है सल्वा को इस आटिफिशल हार्ट का एक एक्स्ट्रा यूनिट हर वक्त अपने साथ रखना पड़ता है और उनके हस्बेंट को भी हमेशा उनके साथ रहना पड़ता है क्योंकि एमर्जेंसी के वक्त उनके पास स्रिफ 90 सेकंड का ही टाइम होगा कर दो कनेक्ट तो बेककप मशीन